सुप्रभात प्यारे बच्चों, आज फिर हम प्रस्तुत हैं अपनी रचनात्मक व्याकरण के पाठ छः वचन को लेकर। आज हम वचन के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया के जिस रूप से उसकी संख्या का बोध होता है, उसे वचन कहते हैं। जैसे लड़का, लड़के, लड़की, लड़कियाँ, कुत्ता, कुत्ते। आप, यहाँ पर आप किसी एक व्यक्ति को संबोधित करने के लिए उपयोग किया गया है। आप लोग, अधिक व्यक्तियों के लिए आप लोग शब्द का उपयोग किया गया है। चलिए चलते हैं, जानते हैं वचन के भेद के बारे में। वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन शब्द के जिस रूप से उसके एक होने का पता चले उसे एक वचन कहते हैं। जैसे ताला, बच्चा, पंखा, माला आदि। बहुवचन शब्द के जिस रूप से उसके एक से अधिक होने का पता चले उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे ताले, बच्चे, पंखे, मालाएँ। अब हम जानेंगे वचन के बदलते रूप को, वचन में आए बदलावों को। जब शब्द के आखिर में आ स्वर होता है तो वह अपना रूप ए स्वर के रूप में बदलता है इस प्रकार। जैसे जूता, जूते, कमरा, कमरे, गमला, गमले, रास्ता, रास्ते आदि। इसी प्रकार जब शब्द का अंत अस्वर से होता है तो वह ए स्वर लगकर बहुवचन में बदल जाते हैं। इस प्रकार जैसे आँख, आँखें, चादर, चादरें, पुस्तक, पुस्तकें आदि। एक वचन संज्ञा के अंतिम ई को इया कर देने से बहुवचन बनता है। जैसे तितली, तितलियाँ, मिठाई, मिठाइयाँ, दवाई, दवाइयाँ, मछली, मछलियाँ। जिन शब्दों का अंत आ स्वर से होता है उनके ऊपर केवल चंद्रबिंदु का प्रयोग करते हैं और बहुवचन बना देते हैं। इस प्रकार। जैसे गुड़िया, गुड़ियाँ, कुटिया, कुटियाँ आदि। इस प्रकार कुछ अन्य स्वर इस प्रकार के हैं।
जिसे ए का स्वर लगाकर इस प्रकार बहुवचन में बदलते हैं, जैसे माला, मालाएँ, कला, कलाएँ, वस्तु, वस्तुएँ, बहु, बहुएँ। हमें हमेशा ध्यान रखना होता है, जब हमारे पास एक वचन में बड़े ऊ की मात्रा होती है तो जब वह अपना बदलाव करते हैं और बहुवचन में बदलते हैं तो मात्रा छोटी हो जाती है। अब हम बात करेंगे वचन की पहचान की। किस प्रकार से वचन को पहचाना जाता है? कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनका प्रयोग एक वचन और बहुवचन में समान रूप में किया जाता है, परंतु उनके बहुवचन होने का ज्ञान हमें उनके वाक्यों द्वारा पता चलता है। हाथी फूल ला रहा है। हाथी खेल रहे हैं। साधु साधना कर रहा है। साधु हवन कर रहे हैं। गुलाब का फूल खिला हुआ है। फूल खिले हुए हैं। भालू देख रहा है। भालू देख रहे हैं। वचन पहचानने के कुछ अन्य नियम भी हैं। आदरणीय व्यक्तियों, महापुरुषों, उच्च पद पर आसीन व्यक्तियों का प्रयोग बहुवचन में होता है। वाक्य में हम आदर प्रकट करने के लिए हैं पर बिंदी का प्रयोग करते हैं। कुछ संज्ञाओं का प्रयोग हमेशा एक वचन में होता है, जैसे जनता, प्रजा, भीड़, सेना, पुलिस। कुछ संज्ञाओं का प्रयोग हमेशा बहुवचन में होता है, जैसे आँसू, बाल, हस्ताक्षर, प्राणी, दर्शन आदि। तो बच्चों, आज हमने जाना वचन से शब्द के एक या अनेक होने का पता चलता है। एक हो तो एक वचन, एक से अधिक हो तो बहुवचन। कुछ संज्ञा शब्द एक वचन और बहुवचन में समान रहते हैं, जैसे पेड़, बादल, फूल, घर आदि। वचन की पहचान वाक्य की क्रिया से भी होती है, जैसे पेड़ खुश हो गया, एक वचन में है, पेड़ खुश हो गए, यह वाक्य बहुवचन दर्शाता है। धन्यवाद।